गाइस अगर आप जिला पंचायत पद का चुनाव लड़ना चाहते हो और आपके मन में एक ख्याल तो आता ही होगा कि आप सोशल मीडिया के लिए कुछ पोस्टर क्रिएट करें, वो भी अपने मोबाइल से बिना पैसों के। तो दोस्तों आज का यह वीडियो आपके लिए होने वाला है। आज के इस वीडियो में हम आपको इतना इफेक्टिव बैनर बनाने के बारे में बताएंगे, वो भी कम से कम समय में आप अपने मोबाइल से क्रिएट कर पाओगे। कोई ये नहीं कह सकता कि आपने अपने मोबाइल से क्रिएट किया है। जिसको दिखाओगे वो कहेगा कि आपने प्रिंटर से बनवाया, यानी कि प्रिंट आउट करवाया कहीं दुकान से। जी हाँ दोस्तों, आज कुछ ऐसे ही पोस्टर के बारे में हम बात करेंगे। जैसा कि पोस्टर आप स्क्रीन पर देख सकते हो, कुछ ऐसा ही पोस्टर आप बना पाओगे अपने मोबाइल से बहुत ही सिंपल स्टेप से। तो दोस्तों कैसे आपको बनाना होगा सब कुछ बताएंगे स्टेप बाय स्टेप इसी वीडियो में। और दोस्तों आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो नीचे रेड कलर के सब्सक्राइब के बटन को दबाकर हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और साइड में बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए। और दोस्तों आपने अभी तक हमें इंस्टाग्राम पे फॉलो ना किया हो, उसका यूजर नेम आपको स्क्रीन पर दिख रहा होगा, आप हमें फॉलो जरूर कर लेना क्योंकि वहां पर भी हम इससे रिलेटेड पोस्ट करते रहते हैं। तो दोस्तों अब हम आपको लेके चलेंगे अपने मोबाइल की स्क्रीन पर और स्टेप बाय स्टेप सब कुछ समझाएंगे। तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को।
तो गाइज मैं आ चुका हूं अपने मोबाइल की स्क्रीन पर। तो दोस्तों आपको सिंपल सा Pixellab ऐप को डाउनलोड कर लेना होगा। प्ले स्टोर पर जैसे ही सर्च करोगे Pixellab आपको ऊपर ही मिल जाएगी। इस एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लेना होगा। फिर इसके बाद में आपको क्या करना होगा, आपको सिंपल सा इसे ओपन कर लेना होगा। तो जब ओपन करोगे तो कुछ ऐसा इंटरफेस आपके सामने आएगा। तो आपको सबसे पहले तो इस साइड को स्क्रॉल कर लेना होगा। जब आप इस साइड को स्क्रॉल करोगे सबसे लास्ट में आपको देख लीजिए व्हाइट कलर का पेज दिख रहा होगा, तो इसको आपको जो है सेलेक्ट कर लेना होगा। जब आप सेलेक्ट करोगे आपको ऊपर देख लीजिए थ्री डॉट दिख रहे होंगे, तो यहाँ पर आप क्लिक कर देना। यहाँ पर जब आप क्लिक करोगे आपको जो है use for image from gallery इस पर टैप करना होगा। यहाँ पर जब आप क्लिक करते हो तो आपको जो है एक बैकग्राउंड फ़ोटो मिल जाएगा। हमारे डिस्क्रिप्शन में लिंक, वहाँ पर क्लिक करके उस बैकग्राउंड फ़ोटो को डाउनलोड कर लेना। उसके ऊपर हमने लगभग लिख रखा है उसको, इसके ऊपर आपको केवल अपना नाम वगैरह लिखना है, बस इससे ज़्यादा कुछ नहीं करना। हमने सोचा आपका काम काफ़ी हम हल्का कर देते हैं। जो मैंने पोस्टर बनाया उसका बैकग्राउंड ही होने वाला है। तो यहाँ पर दोस्तों मैं उस बैकग्राउंड को ले लेता हूँ। तो यहाँ पर आप देख सकते हो आपको दो बैकग्राउंड दिख रहे होंगे, एक फुल और एक हाफ। यानी कि एक तो मैंने पहले से बना रखा है अपने नाम से और एक जो है यहाँ पर सारे टेक्स्ट वगैरह हटा दिए। यहाँ पर आप अपना नाम खुद का दे पाओगे। तो मैं इसी बैकग्राउंड को ले लेता हूँ। तो यहाँ पर क्लिक कर देना। तो कुछ ऐसा आपको बैकग्राउंड मिलेगा। इस बैकग्राउंड का फ़ोटो आपको जो है डिस्क्रिप्शन में लिंक मिलेगा, वहाँ पर क्लिक करके डाउनलोड जरूर कर लेना। अब आपको क्या करना होगा, आपको यहाँ पर होली लिखा हुआ दिख रहा था, लेकिन कुछ दिन बाद शायद होली ख़त्म हो जाएंगी तो उसके बाद में कोई और उपलक्ष्य शुरू हो जाएगा, तो यहाँ पर आप उसे भी टाइप कर सकते हो। आप अगर होली डालना चाहते हो तो होली भी टाइप कर सकते हो। और यहाँ पर आपको वार्ड नंबर और यहाँ पर आपको अपना नाम देना होगा और यहाँ पर अपना फ़ोटो और यहाँ पर अपना नाम और मोबाइल नंबर देना होगा, बस इससे ज़्यादा कुछ नहीं। तो यहाँ पर कैसे क्या करना होगा मैं आपको बताता हूँ। आपको सिंपल सा ऊपर देख लीजिए प्लस का आइकन दिख रहा होगा, तो यहाँ पर आपको क्लिक कर देना होगा। जब यहाँ पर आप क्लिक करते हो तो आपको टेक्स्ट का ऑप्शन मिल रहा है, तो यहाँ पर क्लिक कर देना। फिर आप देख सकते हो यहाँ पर न्यू टेक्स्ट का ऑप्शन दिख रहा होगा, तो इस पर आपको डबल टैप कर देना होगा। यहाँ पर जब डबल टैप करोगे तो आपको जो है क्या लिखना होगा, वहाँ पर जो ऑप्शन था उस हिसाब से लिखना होगा। जैसे कि मैंने लिखा था जिला पंचायत पद हेतु वार्ड नंबर, क्योंकि वार्ड नंबर ही चेंज होता है, जिला पंचायत पद हेतु सेम रहता है। तो यहाँ पर वार्ड नंबर आपका जो पड़ता है वो डाल दीजिए। तो मेरा यहाँ पर पड़ता है निंदूरा द्वितीय, तो यहाँ पर मैं डाल देता हूँ निंदूरा, सॉरी फिर से डाल देता हूँ। तो यहाँ यहाँ पर गाइस हमने लिख लिया निंदूरा द्वितीय, फिर ओके पर क्लिक कर देना होगा। ये कुछ ऐसा हो चुका। यहाँ पर आपको वार्ड नंबर के सामने इसको ऐसे कर देना होगा, आपका जो हो वो डालना, मेरा ही मत डाल देना। अब यहाँ पर आपको क्या करना होगा, आपको नीचे ए का ऑप्शन दिख रहा होगा यहाँ पर नीचे पर, तो यहाँ पर आपको सिंपल सा टैप कर देना होगा। यहाँ पर जब आप टैप करोगे तो आपको इस साइड को स्क्रॉल करना होगा। अब जब इस साइड को स्क्रॉल करोगे तो यहाँ पर आपको जो है एक फॉन्ट का ऑप्शन दिखेगा, तो यहाँ पर इस फॉन्ट के ऑप्शन पर आपको सिंपल सा क्लिक कर देना होगा। आपको यहाँ पर फॉन्ट ये वाला सेलेक्ट करना होगा। आपको यहाँ पर दिख रहा होगा blogger dash sans dash bold, ये वाला ज़्यादा सही रहता है, तो इस पर आप सिंपल सा टैप कर देना। फिर उसके बाद में आपको नीचे ओके का ऑप्शन दिखेगा, वहाँ पर क्लिक कर देना। कुछ ऐसा हो चुका। अब इसका आपको जो है कलर चेंज कर देना होगा। आपको सॉरी इस साइड आपको स्क्रॉल करना होगा। इस साइड जब आप स्क्रॉल करोगे तो यहाँ पर आपको देख लीजिए कलर का ऑप्शन दिख रहा होगा, तो इस पर आपको सिंपल सा क्लिक कर देना होगा। यहाँ पर आप जो है इसे ब्लैक ही करना ज़्यादा सही लगता है, तो यहाँ पर आपको नीचे कलर मिल जाएंगे, तो यहाँ पर मैं ब्लैक कर देता हूँ। ये कुछ ऐसा हो चुका। तो यहाँ पर इसी टाइप से आप कर सकते हो। और आपका नाम यहाँ पर पूछ रहा है तो इसी टाइप से सेम यही कंडीशन करनी होगी। आपको यहाँ पर अपना नाम भी दे देना होगा, प्लस के आइकन पर क्लिक करना होगा, टेक्स्ट पर क्लिक करना होगा, फिर डबल टैप कर देना होगा। फिर इसके बाद में आपको आपको अपना नाम दे देना होगा। तो गाइस यहाँ पर नाम दे दिया, फिर ओके कर देते हैं। फिर इसको हम यहाँ पर उठाकर ऐसे ले आते हैं। यहाँ पर अपने नाम को भी आपको जो है फॉन्ट चेंज कर देना होगा, वही फॉन्ट सेम ले लेना होगा, ओके कर देना होगा। फिर इसके बाद में आपको इसमें भी कलर आपको ले लेना होगा। कलर आपको जो अच्छा लगे वो ले लीजिए। मुझे कलर यहाँ पर इसके लिए तो नीला ठीक लगता है तो मैं नीला कर देता हूँ। आपको जो अच्छा लगे वो आप कर देना, ठीक है, टिक कर देना। ये इतना हो चुका। अब यहाँ पर ऊपर होली वाला ऑप्शन आ, मैंने छोड़ दिया है, आपको जो भी डालना हो डाल सकते हो। होली है तो होली ही डाल सकते हो। तो यहाँ पर सेम कंडीशन से आप जो है प्लस पर आइकन करके यहाँ पर लिखकर यहाँ पर आप जो है लिख वही सेम जगह पर सेट कर देना यहाँ पर होली वाले ऑप्शन पर।
अब यहाँ पर आप जो है पीएनजी फ़ोटो कहाँ से लाओगे, यहाँ पर जैसे कि मैंने पीएनजी फ़ोटो लगा रखी थी, तो पीएनजी फ़ोटो आपको करनी होगी, आपको किसी भी ब्राउज़र पर सर्च करना होगा बीजी। बीजी जब सर्च करोगे अपलोड इमेज का ऑप्शन मिलेगा, वहाँ पर इमेज अपलोड कर देना, तो वहाँ से आपकी फ़ोटो पीएनजी हो जाती है। और बहुत तरीके ऐसे हैं जिससे आप पीएनजी फ़ोटो कर सकते हो, आप कर लेना। उसके बारे में मैं बार बार नहीं बताऊँगा, मैं कई वीडियो बना चुका हूँ, उसमें बता चुका हूँ, क्योंकि वीडियो काफ़ी लंबी हो जाती है। फिर प्लस के आइकन पर जाना होगा और आपको अपनी पीएनजी फ़ोटो ले लेनी होगी। तो यहाँ पर आपको फ्रॉम गैलरी का ऑप्शन दिख रहा होगा, तो यहाँ पर आपको क्लिक कर देना होगा। यहाँ पर फिर आपको डाउनलोड का ऑप्शन मिलेगा, यहाँ पर ही फ़ोटो जाते हैं जो पीएनजी किए जाते हैं। सॉरी, यहाँ पर फ़ोटो दूसरा सेलेक्ट हो गया। तो यहाँ पर ये फ़ोटो मैंने ले लिया और इसका जो है मैं इस इस साइड को टर्न कर देता हूँ, क्योंकि मेरा फ़ोटो दूसरे साइड टर्न था। तो इसको मैं कुछ ऐसा कर देता हूँ। ये फ़ोटो यहाँ पर मैंने ऐसे सेट कर दिया। अब यहाँ पर ये कुछ ख़राब सा लग रहा है, यहाँ पर देख लीजिए ये लग रहा है कि एकदम कटा हुआ फ़ोटो। इसे फेदर लुक कैसे देना है, तो इस पर आपको एक बार फ़ोटो पर टैप कर देना होगा। फिर आपको जो है नीचे ऑप्शन मिलेगा, ये बीच वाल बीच में आपको दिख रहा होगा, इस पर आपको सिंपल सा क्लिक कर देना होगा। जब यहाँ पर आप क्लिक करोगे आपको इस साइड को स्क्रॉल करना होगा। फिर यहाँ पर एक इरेजर यानी कि रबर दिख रही होगी, इस पर आपको सिंपल सा क्लिक कर देना होगा। आपको देख लीजिए ऊपर दो लाइंस दिख रही होंगी, तो यहाँ पर इस लाइन को आपको जो है फुल कर देना होगा। सॉरी, इसको आपको इतना रखना होगा, आपको इस दूसरी वाली लाइन को पूरा का पूरा फुल कर देना होगा। फिर ऊपर ही आपको टिक का ऑप्शन दिखेगा, यहाँ पर क्लिक कर देना। सॉरी, यहाँ पर अभी क्लिक नहीं करना, अभी आपको नीचे फ़ोटो के सबसे नीचे वाले एंगल पर यहाँ पर पकड़ के खींच देना होगा जितने पर आपको इरेज करना है। तो मैं पकड़ के खींच देता हूँ, यहाँ पर सबसे नीचे ही सही देख लीजिए ये कुछ ऐसा फेदर हो चुका, मतलब इसके नीचे का जितना एरिया आप उंगली से स्क्रॉल करोगे उतने में ये फेदर हो जाएगा। फिर टिक कर देना। ये देख लीजिए कुछ ऐसा लग रहा है कि ये यहाँ पर इस बैकग्राउंड में धंसा हुआ फ़ोटो लग रहा है, तो ये काफ़ी लुक अच्छा देता है। तो यहाँ पर अब आप आपको अपना नाम देना कैसे है, तो यहाँ पर आपको ऊपर ही प्लस के आइकन पर क्लिक करके आपको फिर से अपना नाम दे देना होगा, जो आपका नाम हो। तो यहाँ पर मैं फिर से अपना नाम दे देता हूँ। तो गाइज़ यहाँ पर मैंने नाम दे दिया, इसको भी मैं यहाँ पर सेट कर देता हूँ। और इसका भी सेम आप जो है फ़ॉन्ट वगैरह चेंज कर लेना, जैसा मैंने बताया बार बार तो मैं बता नहीं सकता सेम चीज़, ओके कर देना। फिर उसके बाद में आपको जो है कलर के ऑप्शन पर जाके इसको भी ब्लैक कर देना, या आपकी मर्जी जो कलर देना चाहें वो दे सकते हो, रेड भी दे सकते हो, आपकी मर्जी जो देना चाहे दे सकते हो। और इसे ऐसे सेट कर देना। फिर इसके नीचे आप मोबाइल नंबर देना चाहते हो तो दे सकते हो, वरना कोई ज़रूरी नहीं, सेम ऐसी कंडीशन, मतलब लिखने की कंडीशन सेम है, आप ऐसे ही कर सकते हो। अब इसको सेव आपको कैसे करना है, आपको सिंपल सा ऊपर देख लीजिए कुछ ऐसा ऑप्शन दिख रहा होगा, तो इस पर आपको क्लिक कर देना होगा। यहाँ पर जब आप क्लिक करते हो तो यहाँ पर आपको सेव एज इमेज का ऑप्शन दिख रहा होगा, तो यहाँ पर आपको क्लिक कर देना होगा।
फिर आपको यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा डिफ़ॉल्ट का, तो यहाँ पर आपको टैप कर देना होगा। फिर आपको यहाँ पर सबसे नीचे ऑप्शन मिलेगा अल्ट्रा का, तो यहाँ पर अल्ट्रा पर आपको सिंपल सा टैप कर देना होगा। फिर आपको नीचे सेव टू गैलरी पर क्लिक कर देना होगा। इतना करोगे ये आपका फ़ोटो आपकी गैलरी में सेव हो चुका। तो गाइज कुछ ऐसे ही आप जो है पोस्टर बना पाओगे बहुत ही सिंपल तरीके से। तो गाइज आपको आज की वीडियो कैसी लगी? अगर आपको आज की वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक जरूर कर देना, क्योंकि आपका एक एक लाइक हमें काफ़ी मोटिवेट करता है अगली वीडियो बनाने के लिए। तो दोस्तों आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो नीचे रेड कलर के सब्सक्राइब के बटन को दबाकर हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और साइड में बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए। तो दोस्तों मिलते हैं एक नई और इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। जय हिंद।